हेलो दोस्तों, आज हम सीखेंगे क्लास टेंथ Polynomials के exercise 2.1 के जो भी PYQS आए हैं या कैसे क्वेश्चन बनते हैं exercise 2.1 से, आज हम वो डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो बच्चों मैंने कुछ PYQS लिए हैं exercise 2.1 से। तो इसको करने से पहले, इन क्वेश्चंस को देखने से पहले हमें इसका कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा और कैसे क्वेश्चन अभी तक बोर्ड में आए हुए हैं उसको देखना पड़ेगा। ठीक है, तो समझ लेते हैं क्या-क्या कॉन्सेप्ट हमने सीखे हैं। बच्चों exercise 2.1 के लिए आपको कुछ ही कॉन्सेप्ट की ज़रूरत है और वो भी बहुत सिंपल है। ठीक है, तो अगर आप ध्यान से देखोगे या इसी जो मैं कॉन्सेप्ट सिखा रहा हूँ इसी को अच्छे से समझ लोगे तो देखना वो सारे क्वेश्चन आप ऐसे ही ओरली सम मेरे को आंसर कर रहे होगे। ठीक है, तो बच्चों सबसे पहली चीज़ जो कि आपको पता रहनी चाहिए वो ये है कि exercise 2.1 में आपको कुछ ऐसी कर्व गिवन होगी। ठीक है, कुछ ऐसी कर्व गिवन होगी और वो एक्स एक्सिस को टच कर रही होगी। ये कर्व जो है किसको टच कर रही है? ये कर्व किसको टच करेगी? एक्स एक्सिस को। ठीक है, कहाँ पे टच कर रही है? सिर्फ यहाँ पे, यानी कि सिर्फ एक पॉइंट पे, सिर्फ एक पॉइंट पे। ठीक है, तो ये जो कर्व है यानी कि ये जो लाइन है ये एक्स एक्सिस को सिर्फ एक जगह पे टच कर रही है, तो हम बोलेंगे इस कर्व का सिर्फ एक ही ज़ीरो है। कितने ज़ीरोज़ हैं? एक ही ज़ीरो है, ओनली वन ज़ीरो। कोई और पूछे क्या और ज़ीरो हो सकते हैं, तो आप बोलोगे हाँ हो सकते हैं, कैन बी। ठीक है, पर इस फिगर में यहाँ एक ही ज़ीरो है। कोई पूछे क्या और भी ज़ीरो हो सकते हैं, तो हाँ आप बोलोगे हाँ हो सकते हैं। पर इस अगर मैं फिगर को देखूं, इस कर्व ने एक्स एक्सिस को एक ही जगह से कट किया है, तो हम बोलेंगे इसके एक ज़ीरो है। ठीक है, ये बात समझ आ गई। अगर मान लो कोई कर्व होता वो दो जगह से करता तो हम क्या बोलते? मान लो कुछ ऐसा गिवन होता तो क्या बोलते? तो क्योंकि इस कर्व ने बच्चों, इस पॉलिनोमियल के कर्व ने हमें दो जगह से कट करके दिखाया है, किसको? एक्स एक्सिस को। सिर्फ सारा फोकस हमें किस पे करना है बच्चों? एक्स एक्सिस पे। दो जगह से कट किया है तो इसके होंगे दो ज़ीरो। फिर से मैं बोल रहा हूँ, कोई पूछे क्या और भी ज़ीरो हो सकते हैं, तो आप बोलो हाँ हो सकते हैं, पर इस फिगर में दो ही कर्व है, यानी कि दो ही पॉइंट है जहाँ पे एक्स एक्सिस को कट किया है, तो इसके दो ही ज़ीरो होंगे। ठीक है, अच्छा, अगर मान लो कोई ऐसा कर्व आ जाए जो तीन पॉइंट से आपको कट करके दिखा रहा हो हमारी एक्स एक्सिस को, तो उसके कितने ज़ीरोज़ होंगे? तीन ज़ीरो होंगे। कितने ज़ीरो होंगे? तीन ज़ीरो। ये बात समझ आ गई। जो भी कर्व एक्स एक्सिस को जितनी बार कट करेगा उतने उसके ज़ीरो होंगे। ये बात आपको समझ आ गई। हमारे सिलेबस में एक ज़ीरो, दो ज़ीरो और तीन ज़ीरो तक का ही आता है, उससे आगे कभी नहीं आया है, ठीक है। दूसरी चीज़ जो आपको पता रहनी चाहिए कि अगर एक ज़ीरो है तो आपको नाइन्थ क्लास में याद होगा एक ज़ीरो कब होता था, जब कोई भी पॉलिनॉमियल क्या होती थी, लीनियर होती थी। कोई भी पॉलिनॉमियल कैसा होता था, लीनियर। लीनियर में हाईएस्ट पावर हमारे पॉलिनॉमियल की कितनी होती थी बच्चों, हमारे हाईएस्ट पावर कितनी होती थी, वन, जैसे टू एक्स प्लस फाइव। यहाँ पे आप देख सकते हो एक्स की हाईएस्ट पावर वन है। या फिर मैं सिर्फ लिख दूँ y इक्वल्स टू बच्चों y equals to two x, तो x की पावर कितनी है, हाईएस्ट पावर वन है। या फिर मैं y equals to three x plus five लिखूँ तो यहाँ पे भी x की पावर कितनी है, वन है। तो कितने ज़ीरो होते हैं लीनियर के, एक ज़ीरो होते हैं। तो जिसका भी, जो भी कर्व एक जगह पे टच करता है एक्स एक्सिस को, सिर्फ एक पॉइंट को टच करता है एक्स एक्सिस को, तो वो कैसा हो सकता है, लीनियर हो सकता है। लीनियर की हाईएस्ट पावर कितनी होती है, वन, तो उसके ज़ीरोज़ भी कितने होते हैं, वन। कैन बी वर्ड लिखा आएगा, ये याद रखना, पक्का नहीं कह रहे कि होगा ही होगा, एक ही ज़ीरो होगा, नहीं। बोर्ड में जब भी क्वेश्चन आया है उसमें लिखा है कैन बी, तो कैन बी पे ध्यान देना। ऑप्शन में चार ऑप्शन होंगे, क्या लीनियर होगा या क्वाड्रेटिक होगा। क्वाड्रेटिक मतलब जिसके दो ज़ीरो होते हैं, या तो क्यूबिक होगा जिसके तीन ज़ीरो होते हैं। जैसे कि ये कर्व आया, मान लो यही क्वेश्चन आया, तो इस कर्व में अगर आप ध्यान दो, ये कर्व तीन जगह से कट कर रहा है, एक दो तीन। तो पूछेगा कि ये जो कर्व है इसका जो पॉलिनॉमियल है वो कैसा होगा, तो ऑप्शन में लिखा होगा लीनियर, क्यूबिक, क्वाड्रेटिक या कांट बी से। तो आप बोलोगे इट कैन बी क्यूबिक, ये क्यूबिक हो सकता है क्योंकि इस कर्व ने एक्स एक्सिस को तीन जगह से कट किया है। अब ज़रूरी नहीं है ये कर्व आगे भी कितना जा रहा हो और एक्स एक्सिस को कट कर रहा हो, इसलिए मैं ये बोल रहा हूँ कैन बी, ठीक है, ये याद रखना। तो हम आगे बढ़ते हैं। तो हमने ये सीखा कि अगर एक ज़ीरो है तो लीनियर हो सकता है, दो ज़ीरो होगा तो क्वाड्रेटिक, क्वाड्रेटिक स्पेलिंग लिख देता हूँ, और तीन ज़ीरो है तो क्यूबिक, ठीक है। क्वाड्रेटिक की हाईएस्ट पावर बच्चों टू होती है और क्यूबिक की पॉलिनोमियल में हाईएस्ट पावर थ्री होती है। कभी भी x की पावर थ्री प्लस थ्री ऐसे कुछ दिख जाए, एक्स स्क्वायर प्लस फाइव ऐसे कुछ दिख जाए, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन की हाईएस्ट पावर टू होती है और क्यूबिक की हाईएस्ट पावर थ्री होती है, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं, अपने क्वेश्चंस में आते हैं कि हमने PYQS में कैसे कैसे क्वेश्चन देखने हैं। जैसे कि इस कर्व में ये एक क्वेश्चन है जो कि बोर्ड में आया हुआ है, तो आप देखते ही पता लगा लोगे कि इस कर्व ने कितनी बार टच किया एक्स एक्सिस को, तीन बारी। कितनी बार? तीन बार। तो कितने ज़ीरो होंगे? हम बोलेंगे थ्री ज़ीरो होंगे, क्योंकि इस कर्व ने एक्स एक्सिस को तीन बार टच किया है। तो ये कर्व कैसा हो सकता है? नेक्स्ट क्वेश्चन ये आएगा कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आएगा कि ये कर्व कैसा हो सकता है, तो हम बोलेंगे ये कर्व क्यूबिक हो सकता है, ज़रूरी नहीं है क्योंकि और भी जगह पे ये टच कर सकता है आगे चल के, ठीक है। पर इस फिगर को अगर हम मैं देखूं, ये क्या है? क्यूबिक है, क्योंकि इसके तीन ज़ीरो हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, इसका आंसर देखो क्या होगा, क्योंकि ये एक जगह से टच कर रहा है अपने एक्स एक्सिस को, तो इसके कितने ज़ीरो होंगे? एक ज़ीरो। कोई पूछे ये कर्व क्या हो सकता है, चार ऑप्शन दे दे, लीनियर, क्वाड्रेटिक, क्यूबिक, तो आप क्या बोलोगे? क्योंकि एक ज़ीरो है तो ये लीनियर हो सकता है, ये लीनियर हो सकता है, कैन बी, ठीक है। नेक्स्ट बच्चों, ये कर्व एक्स एक्सिस को कितनी जगह में टच कर रहा है? आप बोलोगे सिर्फ यहाँ पे, एक जगह पे, तो इसके कितने ज़ीरो आएंगे? इसके एक ज़ीरो होंगे। अच्छा, ये कैसा होगा ये कर्व? ये बच्चों लीनियर हो सकता है, लीनियर हो सकता है, ठीक है। ये बोर्ड में क्वेश्चन आए हुए हैं, जिस भाषा में आए मैं उसी भाषा में आपको बता रहा हूँ कि कैसे क्वेश्चन आ सकता है। ऐसी ये कर्व अगर आप देखो कि कितनी जगह पे टच कर रहा है, पहली, दूसरी और तीसरी, तीन जगह पे टच कर रहा है, तो इसके कितने ज़ीरो होंगे? तीन ज़ीरोज़ होंगे। और ये कर्व कैसा हो सकता है? क्यूबिक हो सकता है, ठीक है, जिसकी हाईएस्ट पावर थ्री होती है बच्चों। अच्छा, अब आगे अगर मैं इसकी बात करूं, ये दो जगह से कर्व टच कर रहा है एक्स एक्सिस को, दो जगह से कर रहा है, यानी कि दो ज़ीरोज़ होंगे। और ये क्या हो सकता है? क्वाड्रेटिक। क्वाड्रेटिक की हाईएस्ट पावर क्या होती है बच्चों? टू होती है। आई होप आपको ये कॉन्सेप्ट समझ आया हो, और यही एनसीईआरटी में भी है, exercise 2.1 कुछ ऐसी ही है, ठीक है। तो आप ध्यान देना, आपकी exercise 2.1 भी हो गई है और उसके PYQS भी हो गए हैं।